So alright, so what's up everybody? So जैसे कि आप लोग देख सकते हो आज हमारे पास कुछ सामान रखा है और मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि ये सामान किस चीज़ का है। सो डूड, अगर आप लोग इस चीज़ को जानते हो तो आप लोग पहले ही समझ गए होंगे कि ये क्या है, और जो नहीं जानता इस चीज़ को वो इस वीडियो को पूरी देखो, आप लोगों को बताऊंगा कि ये क्या है। सो बेसिकली ये है तो एक lighter, बट ये नॉर्मल नहीं है, ठीक है, क्योंकि this is zippo. Zippo सबसे बड़ी इंटरनेशनल ब्रांड है लाइटर्स में, और जितने भी लोग यहाँ सिगरेट पीते होंगे उन लोगों को इस चीज़ के बारे में पता होना चाहिए, क्योंकि आपको इसका नहीं पता तो आप लोग सिगरेट के फ़ैन नहीं हो या whatever you call yourself, stoner और what ever. So dude, Zippo सबसे बड़ा ब्रांड है, सबसे पुराना ब्रांड है यूएसए का, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का। ये बहुत पहले स्टैब्लिश हो गया था और इसने सिगरेट की दुनिया में लाइक स्टाइल को अलग ही लेवल पे ले गया था। आप लोग बहुत सारे हॉलीवुड और बॉलीवुड मूवीज़ में zippo को देख सकते हो। सो डूड, ये है मेरा zippo, जैसे कि आप लोग देख सकते हो। तो ये प्रॉपर ब्रास का बना है, ठीक है, ये मैंने ब्रास का मंगाया था, ये मैंने बाहर से ही लिया था। सो डूड, क्या कहते हैं इसकी लाइक सर्विस सेंटर यहाँ पे तो मिलता नहीं है, बट zippo में एक ख़ास बात और होती है कि इसकी लाइफ टाइम सर्विस, लाइक जब भी आप सर्विस सेंटर जाके इसकी लाइफ कभी भी करवाओगे तो आपको फ्री मिलेगी। बट डूड, उसके लिए आप लोगों को इसको या तो अमेरिका भेजना पड़ेगा या फिर जहाँ पे भी इसके सर्विस सेंटर और अवेलेबल हो। सो यार क्या कहते हैं, वो तो मैं कर नहीं सकता। सो यहाँ पे है मेरे कुछ सामान जो कि zippo को रिपेयर करने के काम आएंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हो अभी मेरा zippo जल नहीं रहा है, ठीक है, तो पता नहीं इसमें क्या हो गया है, इसकी शायद विक ख़राब हो गई है। लाइक विक होती है इसके अंदर की, जो ये पार्ट देख रहे हो आप, ये होती है विक। तो अब हम इसको सही करेंगे और देखेंगे कि इसमें हम क्या-क्या कर सकते हैं। और अगर आपका zippo भी काम नहीं कर रहा है तो आप लोग इस वीडियो को पूरा देखो, क्योंकि इस वीडियो से आप लोग जान जाओगे कि अपने zippo को प्रॉपरली रिपेयर कैसे करना है। मैं ऐसे ही वीडियो नहीं बना रहा डूड, मैंने कर चुका हूँ इसको और मैंने बहुत सारी वीडियोस देखी हैं जो ऑफिशियली zippo की साइट से थी। सो डूड, इस वीडियो को पूरा देखो, आप लोगों को पता चल जाएगा कि आप लोग अपने zippo को ठीक कैसे कर सकते हो। zippo को ठीक करने से पहले देखो, ये तो हो गया आप लोगों का मेन zippo जो कि मेन पार्ट होता है। ये हो गया इसके अंदर का सिलेंडर जिसको हम रिपेयर में यूज करेंगे। ये होता है इसका खाली केस जो कि सिर्फ आपके फ्लिप के काम आता है। एंड डूड, उसके बाद आता है हम लोगों का, ये होते हैं हमारे स्टोन्स जो कि आप लोगों के lighter को लाइट करते हैं। लाइक इसी से चिंगारी होती है इस lighter में, ठीक है। जब आप इसको रोल करते हो इसके स्टोन को, तो इससे आप लोगों के फ्लिकर से उसकी चिंगारी निकलती है जो कि आपके lighter को लाइट करती है। और ये है डूड इसका विक जो कि मैं कह रहा था, जो कि डोर सी होती है, आप लोगों ने मोमबत्ती में भी देखी होगी ऊपर से जिससे आप लोग जलाते हो, तो ये वही चीज़ है। बट बेसिकली ये बहुत देर तक चलती है, ऐसा नहीं है कि मोमबत्ती में तो यह है कि वो ख़त्म होती रहती है, बट इसमें ब्रास के पता नहीं क्या क्या लगा होता है। सो आप इसको बहुत बार लाइट कर सकते हो। मेरी जो इसकी विक थी, जो ये वाली विक है, वो ऑफिशियली zippo की थी और दो साल तक बहुत चली। मैं तो इससे खेलता भी था क्योंकि zippo के साथ आप बहुत सारी ट्रिक्स भी कर सकते हो। मैं आप लोगों को ट्रिक्स भी सिखाऊंगा कैसे आप लोग कर सकते हो। It is a very cool gadget dude. So इस वीडियो को पूरा देखो। तो ये हो गई विक और ये है इसका फ्यूल जो कि zippo को लाइट करने के काम आता है। जैसे गाड़ी में पेट्रोल डलता है, zippo में फ्यूल डलता है, वो भी zippo का। सो डूड, शुरू करते हैं वीडियो और करते हैं अपने zippo को सही। सो, आप लोगों को zippo को ठीक करने के लिए सिर्फ एक टूल की ज़रूरत है, वो है एक सीजर या फिर कोई भी एक पॉइंटेड चीज़ जो कि लंबी सी हो। जैसे कि मैंने यहाँ पे सीजर ले रखी है तो मैं सीजर ही बोलूँगा डूड, जुगाड़ करो उसी में फ़ायदा है, क्या फ़ायदा आप लोग नए खरीद के लाओगे। सो डूड, आप लोगों को वो चाहिए और आप लोगों को ऑफिशियल साइट से ये विक मंगा लेनी है जो कि मैंने आपको अभी दिखाई। और स्टोन्स तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो ये तो पहले से ही मंगा के रख लेना। इंडिया में zippo की ऑफिशियल साइट आ गई है तो आप इस zippo को बाय कर सकते हो। Zippo around three to four thousand के स्टार्टिंग हो जाती है। बाकी आप लोग देख लो यार, मेरे लिए तो बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। It is a signature product for me and I love Zippo and I love the company. So dude, अब बिना किसी देरी के इसको हम लोग सही करते हैं और देखते हैं क्या क्या कर सकते हैं हम इसमें। सो बेसिकली यह है मेरा सिलेंडर। अब मैं इसको ओपन करने जाऊंगा बैक पार्ट से। लाइक ये होता है, जैसे कि हमने, मैं आपको पूरा दिखा देता हूँ। जैसे कि ये है इसका केस, हम लोग इसको प्रॉपरली जब रखते हैं तो ऐसे इसको अंदर रखते हैं, ये आपको ऐसे मिलता है डूड। फिर आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को यूं करके इसको सिलेंडर को ऊपर से पकड़ के निकाल लेना है। सिलेंडर अलग रखो, सिलेंडर का कोई काम नहीं है, cylinder is properly good. And dude, इसका आप लोगों को यहाँ से ओपन कर देना है। सो डूड, जब आप इसको ओपन करोगे तो सबसे पहले आप लोगों को ये जो स्क्रू है इसको अनटाइट करना होगा। इसके लिए आप स्क्रू ड्राइवर भी ले सकते हो, वरना ये हाथ से या लाइक जो भी आप पॉइंटेड चीज़ है उससे भी हो जाता है ईजिली, डिपेंड करता है। फिर आप लोग इसको हाथ से आराम से ओपन कर सकते हो। सो, ये आ गया है हमारा बाहर, जैसे कि आप लोग देख सकते हो, और ये है इसका पूरा screw. Oh that's nice. So dude, इसके बाद जैसे कि ये zippo हमारा खुल चुका है, अब इसको हम निकालेंगे प्यार से। जो भी आपका पास वो हो, लाइक ये जो होल है इस पे वो नहीं करना है, और बराबर से इसको हल्के हल्के बाहर निकाल लो। सो ये हमारा निकल गया है। ये है हमारी कॉटन और ये है हमारा विक जो कि अब हम चेंज करेंगे। सो पहले आप लोग कॉटन को निकाल सकते हो अपनी सीजर से या फिर कोई भी नुकीली चीज़ से पकड़ के। It's like this one, टू अब भी है। तो जैसे कि यहाँ पर आप विक देख सकते हो, ये पुरानी वाली विक है जो कि मैंने दो साल यूज़ करी है एंड ये प्रॉपरली चली, बट अब मैं इसको चेंज करने जा रहा हूँ और मेरे को आप लोगों के साथ शेयर करना था। आप लोग थर्ड निकालोगे, अब आराम से निकालना, ये विक आ गई है बाहर। तो dude this is my third. ऐसा लग रहा है कि मैं किसी की सर्जरी कर रहा हूँ and I am a doctor, but dude वही तो मज़ा है अपने हाथ से करने में। ZIPPO में बहुत मज़ा आता है। ZIPPO लो यार, बहुत सही चीज़ है। और ये थर्ड, सो बेसिकली ये पूरा खाली हो गया है, इसको ऐसे ही रहने दो क्योंकि अभी मेरी कॉटन तो ठीक है। तो ये पूरा खाली हो गया। तो इसको आप लोग या तो ऊपर से पकड़कर, जहाँ से ये होता है, जहाँ से ये जलती है, तो उससे पकड़कर विक को पूरा बाहर खींच सकते हो। जैसे कि अब मैं खींचने जा रहा हूँ इसको, बट ये परेशान कर रहा है। सो बेसिकली विक बाहर आ चुकी है। तो ये होती है इसकी विक जो कि अब डिस्ट्रॉय हो रखी है। या तो मैं इसको ही, वैसे मैं इसको भी काट के यूज़ कर सकता हूँ क्योंकि मेरी नीचे वाली विक तो ठीक है, लाइक प्रॉपर है अभी, तो मुझे चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। तो आप बेसिकली अपनी नीड के हिसाब से देख लो कि अगर विक ख़राब हो गई है तो चेंज कर लो। जैसे मेरी यहाँ तक की विक ख़राब हो गई है तो मैं इसको अब कट कर दूँगा यहाँ से, और मैंने इसको कट कर दिया है। ये रहा हमारा ख़राब वाला पार्ट, इसको हम डस्टबिन में डाल देंगे बाद में। और ये है हमारा सही पार्ट जो कि अब हम इसमें लगाने जाएंगे। तो फिर से आप लोग या तो अपने कोई भी कॉटन से इसको साफ़ कर सकते हो अपने उसको, वैसे मैंने साफ़ कर रखा है तो मुझे ज़रूरत नहीं है, बट आप लोग क्लीन कर सकते हो जिसमें इसमें ग्रीस इतनी ना जमे, तो ग्रीस टाइम टू टाइम साफ़ करते रहना। अब हम इसमें डालने जा रहे हैं वही वाली विक, तो मुझे अब विक चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, तो मैं इसको बाद के लिए सेव करूँगा। सो रूड इसको बाद में सेव करते हैं क्योंकि यार मैं इतना यूज़ करता नहीं हूँ। I don't smoke, सिर्फ कैमरे के लिए नहीं कह रहा, सच में I don't smoke. सो इसमें इसको आप आराम से अंदर डाल सकते हो। सो डूड ये चला गया है, जैसे कि आप देख लो। सो आप लोग देख लो, नीचे से भी ये बाहर आ गया है। सो अब हमको सीजर से इसको पकड़ के बाहर तक लाना है, बट इतना रखना कि वो फ्लिकर हो जाए और वो जल भी जाए। सो डूड इसको हम लोग ने प्रॉपरली, इतना ही होता है जब ZIPPO ऑफिशियली आपके पास आएगा, आप लोगों को इतना ही मिलेगा, तो मैं भी इतना रखूँगा। और इसको मैं कर दूंगा नीचे से टर्न, तो इसको हम कर देंगे नीचे से थोड़ा साइड में, तो जैसे आप लोग ये देख लो, मैंने साइड में इसको कर दिया है प्रॉपरली, आप लोगों को अब दिख जाएगा। सो डूड, अब हम इसमें भरना शुरू करेंगे कॉटन, जैसे कि पहले थी तो हम लोग वैसे ही कॉटन भरेंगे। इसमें जाएगा अंदर और इसको हम लोग सीजर से प्रेस करेंगे प्यार से। और अब हमको ज़रूरत पड़ेगी फ्यूल की। सो, आप लोगों को फ्यूल को ओपन करने लेना है। इसकी फ्यूल की लिड भी बहुत प्यारी होती है, आप लोगों को कोई कैप नहीं मिलेगा, कुछ नहीं मिलेगा, बस इसको हल्का सा आप लोगों को लेफ्ट करना पड़ेगा और उसमें थोड़ी सी परेशानी होती है। और ये चीज़ भी आप लोग आराम से ऑफिशियल साइट से बाय कर सकते हो। फ्यूल भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है। सो रूट जैसे ही ओपन हो गया है और ये रहा हमारा कॉटन, पहला कॉटन पहुंच गया है। तो हम इसको हल्का सा इससे फ्यूल से वेट करेंगे। सो डूड, ये हो चुका है थोड़ा सा वेट, बस अब हम अभी इतना ही रखेंगे। फिर हम लेंगे दूसरी कॉटन और फिर इसको फिर से प्रेस करेंगे अंदर और सेम वही प्रोसीजर दोहराएंगे। हम लोगों को फिर से इसमें फ्यूल डालना है। सो डूड, फिर से मैंने इसमें फ्यूल डाल दिया है। बहुत दिनों के बाद मैं अपने zippo को चालू करने जा रहा हूँ। ज़रूर एक्साइटमेंट तो हो रही है। अब देखते हैं, इसको फिर से प्रेस करेंगे, सेम वही बार बार करना है। फिर फ्यूल डालेंगे, फिर हम लास्ट कॉटन को भी ऐसे ही लगा देंगे और इसको सीजर से अच्छे से प्रेस कर देंगे। सो, जब ये लास्ट में आप लोगों का प्रेस हो जाएगा तो अब डालना है आपको सबसे ज़्यादा फ्यूल, बट इतना भी मत डाल देना कि वो नीचे से लीक होने लगे, तो वो नीचे से लीक भी होने लगता है, तो इस चीज़ का ध्यान रखना। और जितना पार्ट आप लोगों का फ्यूल का लाइक आपके lighter पे लग रहा है बाहर, तो उसको साफ़ कर लेना रूड। तो लाइक ये मैंने डाल दिया है, इसको अच्छा खासा फ्यूल मिल चुका है। सो, अब हम करेंगे लास्ट काम। इसको हम लोगों को उसी होल पे जो कि आपका ये पार्ट है इसको लगा देना है और प्रेस कर लेना है। बट ज़्यादा प्रेस मत करना क्योंकि जितना भी लिक्विड डाला है वो सब बाहर ऊपर से बाहर आ जाएगा वरना। सो इसको अच्छे से प्रेस कर लो। और अब बारी आती है हमारे स्टोन की, जो कि हमको डालना है। सो, ये मेरे पास एक ओपन रखा था, सो मैं उसी को डालूंगा। सो, जैसे कि आप लोग देख सकते हो ये सिर्फ एक ही बचा है मेरे पास, ये जो आपको दिख रहा है। तो ये आता कैसे है अब ये देखो, जब आप इसको उल्टा करोगे तो ये एक इसमें आ गया। अब आपको इसको घुमा लेना है। सो ये भी चीज़ मुझे बहुत प्यारी लगती है। गिरा दिया यार, फाइनली मिल गया। सो डूड हमको वो मिल चुका है, इसको रखते हैं साइड में। और जो ये आपका होल है ना, आप लोगों को इसमें वो स्टोन को, जो कि ये स्टोन है, इसको डाल देना है। सो डूड ये हो चुका है हमारा, वापस से लगानी है इसमें। सो अब हम इसको वापस लगाएंगे और हम लोग इसको स्क्रू को टाइट कर देंगे, जैसे भी आप लोग करना चाहो, या तो स्क्रू के साथ कर लो या ऐसे ही कर लो। और अब देखते हैं हमारा zippo लाइट करता है या नहीं। सो इसको पहले मैं टाइट कर देता हूँ, ज़्यादा टाइट करने की ज़रूरत नहीं है। Then you have to take your case, और केस में आप लोग अपना सिलेंडर को डाल सकते हो। ये पिन हमेशा इसके कैप के पास में होनी चाहिए, वरना ये ऐसे ही लूज चलेगा। और जब ये ऐसे आप लोग डाल दोगे then it will not go जब तक ये बंद नहीं होता। And I love the sound of Zippo. तो इसको थोड़ी देर रेस्ट करने देते हैं and I will get back to you. So एक मिनट हुआ है मैंने इसको रेस्ट करने दिया और अब देखते हैं कि ये लाइट करता है या नहीं। पहले बिल्कुल भी लाइट नहीं कर रहा था, तो let's see, hope for the best. And मैं आप लोगों के सामने ही लाइट करूंगा। चलो पहले इसको स्टाइल में खोलते हैं। तो मेरा स्टाइल खोलने का है ये, वो सो जैसे आप लोग देख सकते हो कि ये लाइट कर रहा है एंड it is so ये मजे से लाइट कर रहा है। तो मेरा वीडियो हो गया है सक्सेसफुल। जैसे आप लोग देख सकते हो ये बार बार मैं इसको लाइट करूंगा वो। सो, आज की वीडियो में बस इतना ही। I hope आप लोगों को मेरा zippo पसंद आया हो, और अगर आप लोगों को लेना है तो मैं नीचे लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, जिससे आप लोग इसको बाय कर सकते हो and you can enjoy it. मैं आप लोगों से मिलता हूं कल, क्योंकि कल मैं जा रहा हूं नैनीताल और हल्द्वानी। सो उस वीडियो के लिए बने रहो। आप लोग अगर मेरे चैनल पे नए हो तो नीचे जाके सब्सक्राइब का बटन दबा दो और बेल आइकन भी दबा दो यार, क्योंकि आगे की वीडियो में बहुत मज़ा आने वाला है, जैसे कि आप लोग आज मेरे zippo से मिले हो। So see off, take care, bye bye.